क्या आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि projectile motion के अंदर किन दो एंगल पर हॉरिजॉन्टल रेंज सेम होती है? इसी कॉन्सेप्ट को हम इस क्वेश्चन की मदद से समझेंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है ध्यान से समझेंगे। It was calculated that a shell when fired from a gun with a certain velocity and at an angle of elevation 5 by 36 radian should strike a given target in the same horizontal plane. ये क्या है भैया, पहले थ्योरी के हिसाब से कैलकुलेट किया गया कि अगर हम किसी शेल को गन से फायर करेंगे किसी velocity u से, मान लो velocity u ले लेते हैं हम, और कितने एंगल पर 5 बाई 36 रेडियन पर, तो जो है, जो टारगेट होगा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ही या सेम horizontal plane में ही, वो जो टारगेट को हिट कर जाएगी जब ये velocity और ये एंगल लेंगे तो। बट एक्चुअल में क्या होता है, in actual practice it was found that a hill just prevented the trajectory. अब एक्चुअल में क्या होता है कि रास्ते में एक हिल आ जाती है। अब जब प्रैक्टिकल करने गए, जब प्रैक्टिकल करने पर इसी एंगल पर और इसी velocity पर बुलेट फायर करी, है ना, सेम velocity और सेम एंगल ये लिया 5 बाई 36, तो एक्चुअल में क्या हुआ, वहां पर ये ध्यान नहीं दिया कि भैया वहां पहाड़ भी है। तो जैसे ही वो पहाड़ बीच में आया तो उसने इस, इसकी trajectory को क्या कर दिया, प्रिवेंट कर दिया, यानी कि रोक दिया। जस्ट प्रिवेंटेड का मतलब यहां पर ध्यान रखना है आपको, जस्ट का मतलब अभी समझाऊंगा, अभी ध्यान से समझना है आपको। Just prevented the trajectory. At what angle of elevation should the gun be fired to hit the target. अब जो है, अब हम किस एंगल पर गन को रखें या किस एंगल पर गन से फायर करें ताकि जो है टारगेट को हिट किया जा सके। तो ध्यान से समझेंगे इस क्वेश्चन को। मान लो यहां पर जो है बंदा खड़ा है, इसने गन से बुलेट फायर करी और ये बुलेट इस तरह से फायर कर दी। बहुत बढ़िया, ये बुलेट जो है इसने फायर कर दी और ये हमारा टारगेट यहां पर है, यहां पर जो है टारगेट है। तो यहां पर हमें ये पता चला कि ये velocity मान लो u है, तो और ये एंगल हमारा कितना है, 5 pi by thirty six, five pi by thirty, thirty six है ना। अब ये जो है सेम horizontal plane का मतलब क्या है, इसको मैं समझा देता हूं। सेम horizontal plane का मतलब ये है मेरे भाई, इस तरह से आपको दिखेगा ये प्लेन, है ना। इस प्लेन के ऊपर हमने बॉल को छोड़ा, जैसे ये प्लेन है यहां से, या बॉल नहीं गन, गन से जो बुलेट फायर करी वो इस तरह से, क्लियर है। तो सेम horizontal plane में आ गए। अब ये तो ध्यान दिया ही नहीं कि भैया यहां पर बीच में क्या है, एक हिल है। एक्चुअल में ये ध्यान ही नहीं दिया, यहां पर बीच में क्या था, हिल थी कोई, अब ये जस्ट प्रिवेंटेड का मतलब ये है कि जो बुलेट है जस्ट इस पॉइंट को टच कर रही है, ये जो बुलेट है जस्ट इस पॉइंट को क्या कर रही है, टच कर रही है। इन्होंने ध्यान नहीं दिया कि ये हिल जो है बीच में रास्ते में आ जाएगी और ये जस्ट इस trajectory को टच कर रही है। तो इसका मतलब इस जब टच कर रही है तो ये हिल की इस चोटी ने इस बुलेट की trajectory को रोक दिया, है ना। जस्ट टच कर रही तो मतलब रोक दिया इसने, तो यहां पर इसका मतलब यही है। तो अब, अब जो है इस बॉल को कितने एंगल पर फेंके, इस बॉल को कितने एंगल पर फेंके ताकि ये जो है इसी रे, इसी पॉइंट पर पहुंचे, या जो सॉरी गन को, गन से बुलेट जो आ जाएगी वो इसी पॉइंट पर पहुंचे, तो उसे कितने एंगल पर फेंकना है। That means ये आपको पता है ये रेंज होती है, ये आपकी रेंज होती है। अब हम इसको कितने एंगल पर इस, अ, फायर करें ताकि जो रेंज है वो सेम हो। रेंज सेम होने के लिए आपको क्या करना है, आपको पता है रेंज का फॉर्मूला क्या होता है। भाई फॉर्मूले याद नहीं करने, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है या डिस्टेंस, अ, velocity है, u cos theta, time of flight है कैपिटल टी, तो u cos theta मैं फॉर्मूले याद नहीं करता, u cos theta into time of flight है two u sine theta upon में जी, बस मुझे यही फॉर्मूला याद है, two u sine theta upon में g, u sine theta upon में g, हाफ टाइम ऑफ फ्लाइट है यानी टाइम ऑफ असेंट है और टाइम ऑफ डिसेंट है u sine theta, दोनों को ऐड कर दिया तो टाइम ऑफ फ्लाइट, बस यही फॉर्मूला मुझे याद है, बाकी मुझे याद नहीं है। तो यहां से आप देख सकते हो u cos theta u sine theta, तो two u cos theta, two, uh, two u cos theta और टू you sine theta ना, uh, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं यू स्क्वायर और two sine theta cos theta upon में जी। तो क्या हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं u square sine two theta upon में जी, ये फॉर्मूला बन गया हमारा, ठीक है। ये रेंज आ गई। अब हमें, हमें क्या करना है, हमें इस रेंज, ये मान लो velocity u थी और थीटा हमारा five pi by thirty six आया, तो हमने इसको सॉल्व कर दिया, कुछ रेंज आ गई। अब हम इसको कितने एंगल पर फायर करें ताकि यही रेंज आए, तो अब ये करने के लिए आपको पता है, अगर मान लो आप थीटा लेते हो, अगर आप मान लो जो नया थीटा, थीटा डैश लेते हो वो pi by two minus theta ले लो, that means 90 minus theta ले लो, है ना, पाई बाई टू मतलब 90। तो इस फॉर्मूले में अगर आप रखोगे तो यू स्क्वायर तो सेम है, तो साइन टू थीटा यानी कि टू इंटू नाइनटी यानी कि वन एट्टी माइनस टू थीटा हो जाएगा, ये टू थीटा अपॉन में जी। तो अब आपको यहां से क्या मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ, यू स्क्वायर, अब साइन 180 माइनस टू थीटा ये किसके इक्वल होता है, ये कौन से क्वाड्रेंट में आ गया भाई, सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया, A S T C after school to college के हिसाब से ये सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया। सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया तो साइन वाले पॉजिटिव होते हैं, साइन वाले पॉजिटिव होंगे तो इसका मतलब यहाँ पर ये साइन का जो डायरेक्ट मैग्नीट्यूड वो है साइन यानी कि प्लस और माइनस वाला जो साइन है वो, वो चेंज नहीं होगा ना। और दूसरा ये 180 90 का इवन मल्टीपल है, 90 इंटू इवन मल्टीपल, अगर इवन मल्टीपल होगा यानी कि 90 इंटू टू हो रहा है तभी तो 180 हुआ, अगर 90 इंटू वन होता या 90 इंटू थ्री होता तो ये जो साइन है कॉस में चेंज हो जाता। अब चूंकि 90 इंटू टू वन एट्टी हो रहा है तो ये जो साइन है ये कॉस में चेंज नहीं होगा, तो एज इट इज रह जाएगा। तो आंसर क्या मिल जाएगा, u square sine two theta, sine two theta upon में जी, है ना। वन एट्टी माइनस टू थीटा हमारा साइन टू थीटा हमें मिल जाएगा, यही हमें रेंज मिल जाएगी। दैट मीन्स आपको क्या करना पड़ेगा, आपको 90 माइनस थीटा वाले एंगल पर गन से बुलेट को फायर करना पड़ेगा, तभी रेंज सेम होगी। तो अगर मैं इसको यहां पर ड्रॉ करूं, अगर मैं यहां से बुलेट को, बुलेट को दोबारा से ड्रॉ, फायर करूं तो ये एंगल हमें कितना बनाना पड़ेगा, ये आपको समझना है। ये एंगल हमारा कितना होगा, pi by two minus five pi by thirty six. इसको सॉल्व कर लेंगे और यहाँ पर रेंज जो है सेम आ जाएगी। अब इसको सॉल्व कर लो, pi by two minus five pi by thirty six, solve कर लो भाई, थर्टी सिक्स इसका एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। अठारह दूनी छत्तीस तो eighteen pi minus five pi, तो कितना हो गया, अठारह में से पांच गया तेरह, थर्टीन पाई अपॉन में थर्टी सिक्स, ये आपका आंसर आ गया, ये आपका आंसर आ गया। तो बेसिकली रेंज जो है <coughs> सॉरी रेंज जो है दो एंगल पर सेम होगी, थीटा पर और 90 माइनस थीटा पर। क्या ये बात क्लियर है? तो रेंज जो है projectile motion के अंदर थीटा और 90 माइनस थीटा पर सेम होगी। दैट मींस अगर एंगल 30 है तो 90 माइनस थीटा कितना होगा, 60। तो 30 डिग्री के एंगल पर और 60 डिग्री के एंगल पर रेंज सेम होगी अगर velocity सेम है तो। यहाँ velocity सेम होनी चाहिए, ध्यान रखना। अगर एंगल जो है 15 डिग्री है तो 90 माइनस 15 यानी कि 75 डिग्री, तो 15 डिग्री और 75 डिग्री पर जो है रेंज सेम होगी अगर velocity u दोनों केस में सेम है। तो ये था कॉन्सेप्ट हॉरिजॉन्टल रेंज का कि कई कब कब जो है हॉरिजॉन्टल रेंज सेम होगी। जब u velocity सेम होगी तो दो एंगल ऐसे होंगे जहां पर रेंज सेम होगी, थीटा और 90 माइनस थीटा। उसी का ये कॉन्सेप्ट था। यहां पर इसी क्वेश्चन में उसी कॉन्सेप्ट को हमने यूज किया है। उम्मीद करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया। अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया तो भैया वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आपको physics के अंदर कोई भी डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पर, आप मुझे अपना डाउट भेजिए, मैं सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W W dot Vijay academy dot in. वहां जाएंगे तो एक रिसोर्स का टैब मिलेगा, वहां से इनका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में।